आर्पी भारत केवल खबरें और कुछ नहीं जिसकी सूचना उसने अपने मालिक को दे दी ती जैसे कि लोगडाउं कत्म हुआ वगें अपने गाउं से पैदल चल कर जरिया के हेटली बांध अपने घर पहुचा जहां वह काम करता था और रहता था परूंतु यहां आते ही उसके मकान मालिक ने उसको नौकरी से निकालते जिस तीन मंजिला मकान की यह 15 सारों से देख रहे करता था यहां तक कि उसका पूरे साल का तनक्वा भी काट ली साथी साथ जो उसने अपने बच्चों के लिए पैसे गुल्लक में जमार रखते थे उसे भी उसके मकान मालिक ने च्छीन लिए वह तीन दिन से घर से बागर की रात बिता रखा गए महले के कुछ समाथ से भी लोग उसके भोजन की व्यवस्ता कर रखे गए जरिया से मनोच साओ की रिपोर्ट काम कर रहे हैं अपना बहुत समय इसे दिये और कुछ कारण वस इसे मार्च महीने में इनको कुछ कारण के लिए इनको गाउ जाना पराए तो अपने मालिक से पूछ ले गाए ऐसा है गाउ में कोई किसी को भी मजबूरी होता है कोई मजबूरी इसा इनके साथ जट्टा कि अपने परिवार से मिलने के लिए अपने गाउं गया गाउं जाने के बाद पाद लोगडाउन हो गया लोगडाउन होने के बाद लोगडाउन होने के पार लोगडाउन होने के चारण यह उदर से आ नहीं पाए उसके बाद यह अपने मालिक से कंसर्ड किये एक मैने हुआ एक मैने के बाद दो मतम जादा दिन होने लगा तो पैसा का इस्तिती खराब होने लगा इनके पास बोले कि भाई यह नहीं अपने के लिए कुछ उनको पैसा वहां से भेज दीजिए मालिक इनका बाद को कोई दरकिनार करते हो इनका मोगाइल को उठाना मतम इ अब मैना निदान नहीं आप भूके मर जाएंगे यह पैदल यातरा देरे बहुत सारे कठनाई रो जहल के जर्या पहुंचे जब जर्या पहुंचे तो देखे कि यहां पे दुसरे का आदमी को कार्मेजी दिया गया तो जब ही कूछे कि भाई मेरा काम इनका सारा प्रिच क चलके ही आएं हैं कि अच्छा है कि मतनम हम लो तो आपके निव के लाइब जितने भी आप लोग मेडिया बंदू हैं से यह कहते हैं इनके बारे में कि इनको न्याए मिले अभी जिस जगह पर ही पहले से राते थे उस जगह को मालिक है उनकी अभी राने के लिए इस और इस हालात में कहीं जाएंगे नहीं क्योंकि ट्रेंज बस कोई से परिशालन है नहीं या पैजल अप जा नहीं पाएंगे इनके नाम पे बिजली मीटर चला रहे हैं इनके नाम पे और कुछ अपना मतब और कोई पैसा ट्रांजेक्शन उप्सें से भी उटरते होंगे जो इनका निकल रहा है तो इनको दे दिया जाएं क्या नाम हूँ आपका मेरा नाम जुलन सिंग वह संगठन हम लोग आप संगठन भी है उनेश्टा यहां से पैत्रिक गाउं गए और वहां घर के काम में फ़राशा दिकत और मालिक के अनुमती लेके और मालिक वहां से आने के बाद एक डिहरी आया है तो लोग डाउन दस-पंदरा दिन किसी तरह विताए इसके बाद वहां से पैदल चलना इस्टार्ट किये र दस्ते में 24 पचीश दिन गुजर गया कहीं पुलीस का डंडा तो कहीं दोड़ा दोड़ी इसी तरह भाग दोड़ चाह पानी कहीं पाटी लोग खाना दे दे कहीं पानी दे इस तरह करते यहां आये आने के बाद यहां पर एक हमसे नोजुवक हमरा घर का साब समान निकाल पकाल के फैक के और ताला लगा के बैठा हुआ है जो चल के देख लिया जाए कि क्या इस्तिछी में हम रहे हैं महला वासी लोग और मकान का भड़ादार लोग रोटी पानी अभी तक दे रहे हैं आगे हम इसका देख रेख करते थे गाड के रहे हैं 15 साल से हां तनका मिलता आधा रख लेते थे कि जब आपका इए खतम हो जाएगा तो जोड के दे देंगे और आधा चार हजार रुट जा कर देंगे जो परनेंस से हम अपना घर परिवार ज़ाते थे तो जनवरी से तनकाय अभी बंदा नवंबर दिसंबर का पैसा लेके हम फरवरी में घर गए थ उनसे बात भी हुआ, लोकडाउन जब डेरी ओंसोन में हुआ, उस समय उनको फोन से भी संपर्क हुआ, इसके बाद फोन उठाना ही खमरा नंबर से अनुचित समझ रहे हैं, खमरा नाम से जो इस बिल्डिंग में मीटर लगा हुआ है, वहाँ जाके बोले घरिया ठाना प् कोपी और विल्ली का मीटर आप झाल झाल